Let's look at this. It mentions that A, B, C, D are integers such that A is equal to 6b is equal to 12c and 2b is equal to 9d is equal to 12e. ये दो इंफॉर्मेशन दी है। Then which of the following pair contains number that is not an integer. Okay, तो पहले तो हम क्या कर लेते हैं, हम A is to B is to C is to D is to E का रेशियो पता करने की कोशिश करते हैं। उसके लिए यहाँ से आपको एक रेशियो मिलेगा और यहाँ से एक रेशियो मिलेगा और उनको क्लब करना पड़ेगा। क्लब करने के लिए मदद लेनी पड़ेगी आपको बी की, क्योंकि B is the common link. अब दोस्तों लेकिन बी यहाँ पे सिक्स बी था, यहाँ टू बी है, तो अगर इस टू बी को मैं what we know is A equal to six B equal to twelve C, ये पता है। अब अगर इस टू बी को सिक्स बी करता हूं मैं तो थ्री टाइम हो रहा है, तो ये भी थ्री टाइम होके नाइन थ्री ज़ार ट्वेंटी सेवन डी होगा और ये ट्वेल्व थ्री ज़ार थर्टी सिक्स ई होगा। तो ये इंफॉर्मेशन उन्होंने बताई है मुझे। अब मुझे अगर इनका रेशियो लेना है तो what we can do is, यहाँ पे कोई ऐसा नंबर हम एज्यूम कर लेते हैं जो ए का कोएफिशिएंट है वन, तो वन के टेबल में बैठता हो, सिक्स के टेबल में भी बैठता हो, ट्वेल्व के भी टेबल में बैठता हो, ट्वेंटी सेवन के भी टेबल में बैठता हो और थर्टी सिक्स के भी टेबल में बैठता हो। तो ऐसा नंबर पता करने के लिए हमें thirty six, twenty seven, twelve, six और वन सबके टेबल में बैठने वाला मतलब एलसीएम लेना पड़ेगा। अगर दोस्तों मैं यहाँ थर्टी सिक्स लिखता हूँ तो थर्टी सिक्स के टेबल में तो बैठेगा, ट्वेल्व के बैठेगा, सिक्स के बैठेगा, वन के भी बैठेगा। तो अब समस्या सिर्फ बचेगी ट्वेंटी सेवन की। अब thirty six is basically nine into four and twenty seven is basically nine into three. तो नाइन तो हमने थर्टी सिक्स के लिए जब, जब यहाँ थर्टी सिक्स लिखा तो नाइन तो हमने ऑलरेडी लिख दिया है, उसमें नाइन तो ऑलरेडी लिख दिया है। तो अब ट्वेंटी सेवन का ख्याल करने के लिए, ट्वेंटी सेवन का ख्याल करने के लिए हमें सिर्फ थ्री यहाँ पे लिखना जरूरी है। तो अगर मैं ये वैल्यू इसके बराबर, ये इसके बराबर, ये सारी वैल्यूज को अगर मैं इक्वल टू वन जीरो एट मान लेता हूं तो वो सबका मल्टीपल हो जाएगा। मतलब अब हमें इंटीग्रल वैल्यूज मिलेगी। क्या मिलेगी? तो a is equal to one zero eight, now six B is equal to one zero eight, six B is equal to one zero eight, तो b की वैल्यू होगी eighteen. Twelve C is equal to one zero eight, तो c की वैल्यू होगी nine. Twenty seven D is one zero eight, तो d की वैल्यू होगी four, and thirty six E is equal to one zero eight, मतलब e की वैल्यू होगी थ्री। तो we have successfully found out the ratio of A B C D E, सबका हमने रेशियो पता कर लिया है।
अब उन्होंने बोला है which of the following number contains a number that is not an integer. Now we know that these all these numbers are integers, that means this this is ratio. Ratio is nothing but the simplest possible form of the division of the numbers. तो ए वन ज़ीरो एट होगा जरूरी नहीं है, लेकिन वो वन ज़ीरो एट के टेबल का ही कोई तो नंबर होगा। बी एटीन के टेबल का होगा, सी नाइन के टेबल का, डी फोर के और ई थ्री के टेबल का नंबर होगा। तो पहला ऑप्शन बोल रहा है A by twenty seven, A is one zero eight by twenty seven हो जाएगा फोर, इंटीजर है। B by E, B is eighteen, E is three, तो eighteen by three six which is integer. हमें ऑप्शन चाहिए विच इज नॉट इंटीजर. अगला बोल रहा है A by thirty six, A is one zero eight, one zero eight by thirty six is three, integer. C by E, C is nine, E is three, nine by three is three, integer. A by twelve, A is one zero eight, one zero eight by twelve is nine, integer. B into D by eighteen, B is eighteen, D is four, तो B into D is seventy two by eighteen, four, that is also integer. That means the correct answer is option D, क्योंकि बाकी तीनों ऑप्शन इंटीजर हैं। इसमें ये जो ए बाई सिक्स में तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, A is one zero eight, one zero eight by six eighteen होता है, no problem. But C by D बोल रहा है, C is nine and D is four, nine by four integer नहीं है, नाइन बाई फोर की वैल्यू टू पॉइंट टू फाइव आती है। सो ऑप्शन डी में ऐसा नंबर है जो इंटीजर नहीं है, so D is the answer.